दोस्तों नमस्कार, मैं Pt Subhash chand mishra, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं nirjala ekadashi व्रत की संपूर्ण जानकारी। दोस्तों शास्त्रों में एकादशी व्रत का सभी व्रतों में श्रेष्ठ और उत्तम व्रत बताया गया है। एकादशी व्रत का वर्णन महाभारत की कथा में भी मिलता है। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं धर्मराज युधिष्ठिर को एकादशी व्रत के बारे में बताया था। इन्हीं एकादशी व्रतों में से एक nirjala ekadashi व्रत है। इस एकादशी व्रत का बिना पानी पिए रखा जाता है, इसलिए इसे निर्जला एकादशी भी कहते हैं। सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में माना जाता है कि इस निर्जला एकादशी के व्रत रहने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। महर्षि वेद व्यास जी ने निर्जला एकादशी के बारे में भीमसेन को बताते हुए कहते हैं कि यदि तुमसे वर्ष भर की, साल भर की सभी एकादशी व्रत नहीं रह सकते तो तुम केवल निर्जला एकादशी का व्रत कर लो। इसी से साल भर के सभी एकादशी व्रत करने का जो फल है वो प्राप्त हो जाएगा। तब भीमसेन ने वैसा ही किया। तब भीमसेन को स्वर्ग की प्राप्ति हुई। इसीलिए इसे भीमसेनी एकादशी भी कहते हैं। इस एकादशी के व्रत रखने से साल भर में आने वाली सभी एकादशियों का फल प्राप्त होता है। इस व्रत में सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक जल नहीं पीने का विधान है। इस दिन निर्जल रह करके भगवान विष्णु की आराधना करना चाहिए। भगवान विष्णु के आराधना करने का विधान है। इस व्रत के रखने से दीर्घायु और मोक्ष की प्राप्ति होती है। अब आइए जानते हैं कि निर्जला एकादशी का व्रत शुभ मुहूर्त कब का है। दोस्तों एकादशी तिथि 10 जून 2022 को प्रातः सात बजकर छब्बीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन 11 जून 2022 को पाँच बजकर छियालीस मिनट तक है एकादशी तिथि है। मैं आपको बता दूं कि उदया तिथि के अनुसार निर्जला एकादशी 11 जून को है। एकादशी का व्रत बहुत सारे लोग 11 जून को रहने वाले हैं और बहुत सारे लोग 10 जून को रहने वाले हैं। ऐसा क्यों है? इसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। दोस्तों साधु संत या वैष्णव संप्रदाय से संबंध रखने वाले जो भी सज्जन हैं, मित्र हैं, भक्तगण हैं, वो लोग द्वादशी तिथि से मिली हुई एकादशी का व्रत रखते हैं और जो गृहस्थ होते हैं वो एक दिन पहले एकादशी का व्रत करते हैं। इसीलिए कैलेंडर में या पंचांग में, पत्रे में दो दिन एकादशी का व्रत लगाते हैं। इसीलिए आप सभी सोच में पड़ जाएंगे कि किस दिन व्रत करना चाहिए। इस बार गृहस्थों के लिए निर्जला एकादशी का व्रत 10 जून 2022 को है। इसी दिन 10 जून 2022 को ही व्रत करना चाहिए। एकादशी का व्रत और पारण विधि द्वादशी द्वादशी में किया जाता है। इस बार जो एकादशी तिथि है वो 10 जून 2022 को सुबह से लेकर के 11 जून 2022 को प्रातः पाँच बज के छियालीस मिनट तक है। इसके बाद द्वादशी तिथि लगेगी और 12 तारीख को 12 जून को सुबह तीन बजकर चौबीस मिनट तक ही द्वादशी तिथि है और एकादशी का व्रत रहने के बाद द्वादशी तिथि में पारण करना चाहिए, ऐसा विधान शास्त्रों में है। उसके बाद त्रयोदशी तिथि लग जाएगी तो पारण करने का समय नहीं होगा। इसलिए इस बार 10 जून 2022 को ही निर्जला एकादशी का व्रत होगा सबके लिए। इसलिए इस बार आप सभी वैष्णव हों या गृहस्थ हों, सबके लिए 10 जून 2022 को ही निर्जला एकादशी तिथि सबके लिए होगा और उत्तम रहेगा। ऐसे में निर्जला एकादशी तिथि का पारण 11 जून को सुबह सूर्योदय के बाद करना चाहिए। सूर्योदय का जो समय होगा 11 जून को सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट पर है और एकादशी तिथि पाँच बजकर छियालीस मिनट तक है। इसलिए आप सभी सुबह सात बजे के बाद आप निर्जला एकादशी का पारण करें। अगर आप रह सकते हैं तो आप एक बज के चौवालीस मिनट डेढ़ बजे तक भी आप रह करके पारण कर सकते हैं। निर्जला एकादशी के व्रत के नियम आपको मैं बताता हूँ, आप ध्यान से सुनें और इसी तरह निर्जला एकादशी का व्रत करें। निर्जला एकादशी के दिन सूर्योदय से लेकर सूर्योदय तक जल और अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है। प्रातः स्नान के बाद भगवान विष्णु का विधि विधान से पूजा करना चाहिए। उसके बाद भगवान का ध्यान करते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करें। भक्ति भाव से कथा सुनना चाहिए, भगवान का कीर्तन करना चाहिए। इस दिन जल से भरा हुआ कलश पीला या सफ़ेद वस्त्र से ढक करके, कपड़े से ढक करके चीनी और दक्षिणा के साथ मंदिर या ब्राह्मण को दान करना चाहिए। इस विधि से व्रत और दान करने से भगवान की कृपा प्राप्त होती है। इस दिन अन्न वस्त्र दान करने से और जल से भरा हुआ कलश का दान करने से दीर्घायु और मोक्ष की प्राप्ति होती है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आप सभी मित्रों से निवेदन है कि कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम विष्णवे नमः जरूर लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।